ये आज़ादी की उड़ान है। बीती रात 11 बंधक इसराइल लौटे, जिन्हें 50 से ज्यादा दिनों से हमास ने बंधक बना रखा था। उनमें तीन साल के जुड़वा बच्चे एमा और यूली भी शामिल हैं। हमास ने उनके घरों में आग लगा दी थी, उन्हें अपनी मां शरौन के साथ छोड़ा गया है, लेकिन उनके पिता शायद अभी भी गजा में हैं। हमास ने इरेज और साहर को भी छोड़ा है, जो कि भाई बहन हैं।
मेरे लिए इस हालात को महसूस करना मुश्किल हो रहा है। ये कुछ ऐसा है कि मैं पहले चिंता में डूबा हुआ था और अब मानो खुशी के समंदर में गोते लगा रहा हूँ। मैं रोमांचित हूँ, लेकिन हमें इस बात का एहसास है कि इरेज और साहर को सामान्य होने में वक्त लगेगा, जो इस उम्र में ऐसे अनुभव से गुजरे हैं।
इसराइल और हमास के बीच अस्थायी संघर्ष विराम से कई बंधकों की रिहाई हुई है, लेकिन अभी सारे बंधक छूटे नहीं हैं।
Over 150 of our hostages,
हमारे 150 से ज़्यादा बंधक, जिनमें स्त्री, पुरुष, बच्चे और शिशु शामिल हैं, उनका ख्याल कौन रख रहा है? दस महीने के बच्चे का कौन ध्यान रख रहा है? मैं आपको बताता हूँ, उन्हें बर्बर चरमपंथियों ने गजा में बंधक बना रखा है। हम अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, खासतौर पर रेड क्रॉस से कहते हैं कि वो हमारे बंधकों को छुड़ाने के लिए अपने हर जरिए का इस्तेमाल करें। वो ये सुनिश्चित करें कि उन्हें हर ज़रूरी मेडिकल मदद मिले।
to our hostages.
बदले में इसराइली जेलों से 33 फलस्तीनियों को रिहा किया गया है। ये वो पल है जब 17 साल के मोहम्मद अबू अल हुमुस पूर्वी यरूशलेम में अपने परिवार से मिले। इसराइल और हमास के बीच अस्थायी युद्ध विराम दो दिन के लिए बढ़ गया है। अमेरिका का कहना है कि हमास इस दौरान महिलाओं, बच्चों समेत 20 बंधकों को छोड़ेगा। गजा में मानवीय संकट जारी है, जिससे निपटने के लिए राहत सामग्री इस दौरान वहां पहुंचाई जाएगी। इसराइली प्रधानमंत्री बिन्यामिन नेतन्याहू का कहना है कि हमास के खिलाफ जंग खत्म नहीं हुई है। इससे गजा में फलस्तीनियों की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं।